आप लोगों को यह बी बता है कि एक्जाम आप लोगों के बाद हम लोगों को देखने को मिलेगा पहुत सारे अच्छे को कोशन आप लोगों के सेट से आते तो आप लोगों को काफी है मिलेगी ठीक है और सभी स्टूडेंट्स सभी स्टूडेंट्स में अपना स्कोर भी जरूर बताएंगे कि उन्हें कितना स्कोर करा है और साथ ही साथ आप लोग पढ़ रहे होंगे बहुत अच्छे से अच्छे से रिवाइस कर रहे होंगे तो लास्ट मुमेंट चल रहा है आ कोर्स केहने का मतलब कि आपके जो अगली येर में ससी जी 2020 का जो आपका 21 में मार्च की डेट है उसके लिए फुल स्लीबिस कोर्स जिजाइन किया गया है जिसमें आप लोगों को टेक्निकल रीजनिंग जी के चीर्स तीनों देखने को मलेगी इसमें आप लोगों को इस्ट्र डेट है अगी चलें तो राजिस्तान जे का फुल स्लीबिस का कोर्स इसमें आप लोगों की जी के बीएवलिबल है अगर हम थर्ड बात करें तो यूपीपेसी का कोर्स इसमें आप लोगों की यंदी जी के दोनों अबलिबल है यह, जिए क्रिंतिकल पास चल रही आप ठक है bakalım Messie começar स्टील के 4 लेक्षर हीुँ है बिलकुल upload ऑप लगो कि जीखे और रिजनिक दोनओं इफलेबल है çले स्टार्ट करने है कि परस्ट कोषगे आप लोगो की स्क्रीन पर आंसिस करो फिस तेल नॉट बी मोर देन फिल इन दा ब्लांक इंटेंशन मेंबर और फिल इन दा ब्लांक इन कंप्रेशन मेंबर तो 55 मिनिट्स में हम लोग 60 को करने हैं तो जरूर आप लोग अपनी अक्यूरेसी को देखो कि आप लोग कितना अक्यूरेट कर रहे हो ठीक है तो को बहुत जादा स्ट्रेस लेना भी नहीं चाहिए अब जितना पड़ियर ठीक है बस रिवाइस हो जाए अच्छे से तो आप लोग बहुत अच्छे से परफॉर्म कर ले जाओगे तो ज्यादा स्ट्रेस अप लेना नहीं है सबी स्टूडेंस करें सबी लोग वीडियो को soak the tip like share बी करदें का सींस करें बिया फिर नाच नहीं करना है कि इसने कर लिया तो हमने करना है अगर पिछ की बात करें तो इसी हो烹ट की कि इसन मेंट maior चाला से सब्सक्रीए कि इसका मतलब option number C आपका correct answers आगे चलते हैं next question के साथ for which of the following process बोचेरी process is used बोचेरी process हमारी किसके लिए यूज होती है bricks की manufacturing के लिए cement की production of clay tiles की या green timber के treatment के लिए सबी students answers करें फटा फट से और सबी लोग अपनी presence को भी जरूर माग करें और answers बोचेरी process किसके लिए यूज होती है तो अर्जुन जी बबबन जी आदर जी दिनेश जी सौमिक जी अजय जी सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ साथ इसाथ answers भी देखो कि कितने आप लोग ने answers को कैल्कुलेट करा है और आज तो फेस्टिवल भी होगा तो काफी स्टूनें ने पढ़ाई नहीं करी होगी तो दो लेक्टर्स यही रेख लिए तो 70 कोर्शन सुपर मॉर्निंग में करें सिर्फ सी कोर्शन आप लोगों ने अभी कर लिए तो कहीं ने कि आप लोगों के लिए बेनिफिट्स ही है इस कोर्शन का आजसे क्या जाएगा treatment of the green timber option number D आप लोग का correct answers होगा अगर हम बोचेरी प्रसेस की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि freshly fed green bamboo with branches and leaves जो हमारी fresh उसी समय हमारी आपको जो timber देखने को मिलती है उसके लिए हम लोग बोचेरी प्रसेस को use करते हैं आगे चलते हैं हम लोग next question के साथ what is the percentage content of asphalt in the cutback asphalt cutback asphalt में asphalt का कितना percentage होता है 10% 30% 50% या 80% के साथ आप लोग answers को mark करोगे सबी students answers करें सबी लोग video को like share जरूर करें अब आप लोगों के recording कितना percentage asphalt का cutback asphalt में देखने को मिलता है तो अरजुन जी रवी जी विकास कुमार जी आदर जी सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ सबी students अपनी presence को भी mark करें और वीडियो को like share भी करें अब थार question का answers क्या होना चाहिए 80% के साथ very good अगर हम लोग asphalt के percentage की बात करें तो 80% हम लोगों को देखने को मिलेगा जैसी emulsion हमारा use होता है सेम इसी तरीके से हम लोग cutback को use करते हैं क्योंकि यह हमारा क्या करता है viscosity को reduce करता है इसी कारण इसको colder reason में ठंडी इलाकों में हम लोग इसे use करते हैं ठीक है जैसे tag coat में, fork seals में, slurry seals में, stabilization materials में हम लोग इसको prefer करते हैं आगे चलते हैं next question के साथ in which of the following test of the vitamin ring and ball apparatus is used ring and ball apparatus test आप लोगों का किस के लिए use होता है penetration के लिए, softening के लिए, viscosity के लिए, flesh and fire point के लिए सभी students answers करें आप लोगों के recording क्या answers जाना चाहिए answers करो कि ring and ball apparatus test को हम लोग किस stage के लिए use करते हैं सबी लोग class को share भी करें, काफी कम students है answers करो fourth question का B answers, very good softening point test के लिए हम लोग use करते हैं ring and ball apparatus test अब इसमें कुछ points आप लोगों के important है हम लोग कहते हैं कि ring and ball apparatus जो आप लोगों का use होता है वो हमारा softening point temperature susceptibility को find out करने के लिए होता है अगर हम बात करें कि कितने mm diameter की यहाँ पे steel wall होती है यह आप से बहुत बार पूछा गया है तो 9.5 mm की diameter की steel wall होती है और drops उसको कितने distance पे कराते हैं 25 mm से हम लोग उसे drop कराते हैं तो इसको ध्यान रखेंगे ring ball apparatus अगर आप बात करें तो softening point के लिए use होता है आगे चलते हैं next question के साथ Spacing of teching fasteners when exposed to weather should not exit Teching rivets आप लोग के अगर हम बात करें तो हम लोग teching rivets को stability के लिए provide करते हैं अब आप से spacing पूछा गया है और बोला गया है कि exposed to weather अगर हम weather में उसको expose करके रखें तो spacing कितनी होनी चाहिए सब इस students answers करें इस question का फटा-फट से Yes, 35 से 70 degree centigrade आप लोगों का यहां पर temperature देखने को मिलता है Very good अब इस question का answers करें आप लोगों के according Teching fasteners की spacing क्या होती है So, समझ के answers करो देखो सब लोग same answers करें तो सब एक जैसे answers ना करें अपने दिमाग लगा के answers करो देखो, रवी मौरिया जी का D answers आ रहा है दिनेश जी का D answers बहुत अच्छे answers अगर हम लोग 5th question की बात करें तो right answers आप लोगों का जाएगा 16T, where T is the thickness of the outside plate option number D आप लोगों का correct answers दियान रखेंगे taking fasters में अगर हम लोग exposed to weather, weather पे exposed कर दे रहे हैं तो आप लोगों की spacing चाती है 16T और इसी तरीके से अगर not exposed to weather अगर बोला होता तो फिर आपकी 32T answers होता आगे चलते हैं हम लोग next question के साथ ठीक है which of the seasoning method is adopted for the rapid seasoning of timber on large scale on large scale to obtain any desired moisture content अगर हम लोगों से यहां पे यह बोला जाए कि कौन सी ऐसी हमारी rapid seasoning method होती है जो कि किसी भी level पे moisture content को reduce कर देती है तो यह air seasoning होता है boiling process होता है clean seasoning होता है या water seasoning के साथ answers को mark करोगे सबी students answers करें यहां पे और सबी लोग वीडियो को like share जरू करें अब आप लोगों के according सबसी हमें rapid जल्दी seasoning देखने को मुल रही है moisture content बहुत जल्दी से आप लोगों का remove हो रहा है large scale पे भी और उसको आप लोग अपने अनुसार कितने भी moisture content तक उसको reduce कर सकते हैं इसका मतलब answers किसके साथ होगा चलो इस question का answer करें 6 question का देखे 6 की अगर हम बात करें तो answers आप लोगों का जाएगा clean seasoning option number 3 आप लोगों का correct answers होगा देखे अगर हम clean seasoning की बात करते हैं तो इसमें हम लोग कहते हैं कि clean आप लोगों का एक oven की तरह होता है जिसमें हम लोग timber को stack करके रखते हैं और इसमें हम लोग temperatures को क्या कर सकते हैं अपने according कितना भी कम कर सकते हैं ठीक है चलिए आगे चलते हैं हम लोग next question के साथ strength of bolt is strength अगर bolt की बात करें तो क्या answers होना चाहिए आप लोगों के according अगर हम लोग gold की strength की बात करें तो यह हमारी minimum होती है shear strength and bearing capacity of the bolt या B option आप लोग answers करोगे maximum of shear strength and bearing capacity of bolt yes, C option answers करोगे shear strength of the bolt या D option answers करोगे bearing capacity of the bolt strength of the bolt is क्या answers होना चाहिए आप लोगों के according सभी students अपनी presence को भी जरूर मार्क करें और answers करके बताएं कि 7th question का answers क्या होना चाहिए very good अगर हम लोग strength of bolt किसी की बात करने है तो हम लोग कहते हैं कि minimum of shear strength and bearing capacity of bolt कितने minimum load पे जाके वो fail हो जा रहा है यह हमारी strength है इसका मतलब option number A आप लोगो का correct answers next question देखो अगर हम strength of bolt की बात करें तो इस minimum of the shear strength and bearing capacity of the bolt design strength की बात करें तो nominal shear capacity upon 1.25 design bearing strength की बात करें तो nominal bearing capacity upon 1.25 आगे चलतें next question के साथ 8th question को answers करो फटाफट से अब देखो next question में आप लोगों से बोला गया है कि जो prime forces होती है prime forces आप लोगों के friction forces होती है shear forces होती है tensile forces होती है या bending forces होती है तो आप लोगों के according prime forces are answers mark करो इस question का कि क्या answers होना चाहिए answers करें सभी students सभी लोग अपनी presence को भी जरूर माग करें आप देखतें इस question को कौन answers करके बताते हैं कि prime forces हमारे कौन से होती है very good friction forces को हम लोग क्या कहते है prime forces कहते हैं बिल्कुल गलत answers है prime forces में answers कर रसो समझ के 8 question की बार करें तो prime forces आप लोगों के होती है tensile forces option number C आप लोगों का correct answers होगा prime forces are tensile forces को हम लोग prime forces कहते हैं तो हर गोविन जी, आदर जी, काफी लोगों का C answers है tensile forces देखो in connection subjected to a tensile stresses, the flexibility of the connected parts can lead to the deformation और जो ये additional tension force हमारा यहाँ पर लगता है उसको हम लोग prime forces कहते हैं आगे चलते हैं next question के साथ explosive required for blasting is measured in explosive required के लिए जो हमारी blasters, powders हम लोग use करते हैं, उसके हम लोग किसमें measure करते हैं, क्योभी एक meter explosive power, energy release kilograms, answers करें फटा-फट से चलिए, तो सबी students answers करें, सबी लोग वीडियो को like, share, जरूर करें और आप लोगों के recording क्या answers होना चाहिए, 9th question का, तो D answers करें, बहुत अच्छे, अगर हम लोग explosive required for blasting की बात करें, तो इसको हम लोग kilograms में measure करते हैं, इसका मतलब option number D upload का correct answers, आगे चलते हैं next question के साथ, इस question को answers करो which of the following is the correct statement for the length of the long wall as one move from the earthwork to break work in superstructure in long and short wall method, जो आप लोग की long wall and short wall method होती है उसमें आप earthwork से break work को जा रहे हैं, तो हमारी जो length होती है, वो हमारी decrease करेगी या हमारी length पे depend करेगी increase करेगी, या option number D को mark करोगे, सबी students answers जरूर करें, सबी लोग अपनी presence को भी mark करें, और answers भी करके बताएं तो उतकर जी, अभिशेक, वर्मा जी, अर्जुन जी, सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ इस question मैं answers करो, आप लोग क्या करें, आप लोग foundation से लेके आप लोग super structure की ओर को जा रहे हैं, तो value हमारी क्या करेगी यहां पे very good, its value decreases, किस क्या dip करेगी, decrease करेगी, और इसके opposite में अगर हम लोग कह दें कि super structure से अगर हम लोग आ रहे हैं, तिक है foundation की ओर को, तो हम लोग कहेंगे, its value increases, next question, which of the following method is used for the estimation of depreciation of building, building के depreciation के लिए हम लोग कौन सी method को adopt करते हैं, constant percentage method, direct comparison method, logistic curve method, rental method, answers करो, इस question का सोज समझ के, सबी students answers करके बताएं कि आप लोग के according क्या answers होना चाहिए, देको length of जो short wall and long wall method होती है, उसको हम लोग जब calculate करते हैं, उसके बाद का conclusion है, कि ऐसा होता है, इस question को answers करो, 11th question में, very good, constant percentage method को हम लोग कहेंगे कि depreciation के लिए use होता है, आप लोग को पता है कि D is equal to depreciation is equal to C minus S upon N होता है, C में हम लोग कहते हैं कि cost of the project, S हमारी scrap value and हमारा number of years, option number A आप लोग का correct answers, आगे चलते हैं, capitalized value of the property is the product of, capitalized value हमारा किस किस का product होता है, तो option number A को mark करोगे, B के साथ जाओगे, या C को mark करोगे, या D के साथ जाओगे, कि annual income और A purchase का product होता है, capitalized value, answers करें फटा-फट से, answers क्या होना चाहिए? सबी students answers जरूर करें, आप लोगोंने, at least answers तो करना ही है, अगर गलत भी होगा, exam में आएगा, तो पता तो रहेगा कि आपने गलती करी थी class में, तो 12 questions का answers क्या करोगे? A answers आ रहा है, annual income and annuity, annual income and year purchase, annual income को हमें ये purchase से multiply करते हैं, तो answers, option number D, आप लोगों का चाहेगा, next question, which of the following parameters control the quality of weld, weld की quality को, इन मैंसे कौन सा हमारा ऐसा parameters है, जो की control करता है, हम लोग welding कर रहे हैं, तो इसमें से कौन सा ऐसा है, जो की इसकी quality को क्या कर रहा है, इस पर depend कर रहा है, तो electrode का क्या composition है, इस बात पर depend करता है, या electrode का size, या matter plate का size क्या है, या composition matter plate के क्या है, सबी लोग answers करें, फटा-फट से, सबी students answers करें, सबी students अपनी presence को भी mark करें, very good, अब इस question को answers करो की quality of weld पर क्या depend करता है, तसाभी लोग C और D के साथ, 13 की हम बात करें, तो right answers आप लोग का जाएगा, size of electrode, option number B आप लोग का correct answers होगा, अगर हम 13 की बात करते हैं, देखो quality of weld में हम लोग बात करें, तो size of electrode हमारा कैसा है, current इसमें से, क्यूंकि जिस तरीके से इसमें heat up होगा, और हमें melt देखने को मिलेगा, ये depend करता है कि electrode का size कैसा है, आगे चलते हम लोग next question के साथ, the ratio of the focal length to the objective of stadia interval is called, f upon i को हम लोग क्या कहते हैं, तो f upon i को additive factor कहोगे, multiplying factor कहोगे, staff intervals या subtractive factors कहोगे, सबी students answers करें, सबी लोग अपनी presence को भी mark करें, और answers भी करके बताओ, तो f upon i के ratio को हम लोग क्या कहते हैं, ये तो पहली बार पढ़ रहे हैं, अब देखो कुछ questions तो exam में भी ऐसी होगे ना, कि जो हम में पहली बार ही दिखेंगे, चिक है, इस question को answers करो कि f upon i क्या answers होना चाहिए आप लोगों का, multiplying factors, very good, option number b, आप लोगों का correct answers होगा, आगे चलते हैं 15 के साथ, calculate the additive and multiplying constant, focal length f की अगर हम बात करें, तो 250 mm है, stardia intercept की बात करें, i हमारे पास 2 mm है, distance हमारे पास दी है 190 mm, आप लोगों से बोला गया है कि calculate करो, additive and multiplying constant, फटा-फ़र से answers करें इस question का, आप लोगों के according क्या answers होना चाहिए? एक घंडे आप लोगों का class रहता है, जिसमें हम लोग 60 questions को कर रहे हैं, सभी लोग answers करें 15 questions का क्या answers होना चाहिए? सभी लोग answers करके बताएं, सभी students class को share भी करें, 15 में क्या answers मार्ग करोगे? अगर हम 15 की बात करते हैं, तो आप लोगों से क्या बोला गया? additive बोला गया है, तो हमें पता है कि F plus G, और अगर हम लोगों से multiply फूच दिया जाए, तो F upon I हम लोग कहते हैं, अब आपको पता है कि focal length 250 हम लोग को दे रखिया है, तो 250 plus 190 आप लोग का हो जाएगा, 250 plus 190, इसक अगर हम लोग बात करें F upon I, तो यहां पर F हमारे पास कितना है, 250 है, 250 upon हमारे पास कितना है, Stadia Intercept आपके पाद 2 I, तो क्या आएगा यहां से 125 आएगा, 125 तो answers आप लोगों का क्या जा रहा है, option number D के साथ, बहुत अच्छे, option number D आप लोगों का correct answers होगा, आगे चलते 16 questions के सा इस question को answers करो, what is the function of the plumbing fork in the plane table surveying, plumbing fork की अगर हम function की बात करें, तो plane table surveying में इसका क्या function होता है, यह हमारी plane table को center करने के लिए यूज होती है, labeling के लिए यूज होती है, orientation के लिए यूज होती है, यह object को site करने के लिए यूज होती है, answers करो फटा-फट से, सबी students answers करें, और सबी लोग video को like, share भी करना करें, ठीक है, इस question को answers करो, कि 16 में क्या answers होना चाहिए, 16 के अगर हम लोग बात करें, plumbing fork, तो यह हम लोग use करते हैं, use for the centering of the plane table, option number A, आप लोगों का correct answers होगा, अगर हम लोग बात करें, plumbing fork की, तो इस थरीके से हम लोग को देखन को मलता है, यह यू फ्रेम आप लोग का है, यह आप लोग का plum bob है, जो कि हमारा क्या कर रहा है, इसको center करने का काम कर रहा है, ठीक है, आगे चलते हैं next question के साथ, the maximum error on the drawing should not be greater than, अगर हम लोग बात करें, कि हम लोग drawing बना रहें, इसमें maximum error हमारी, इस से ज़्यादा error नहीं हो चाहिए, answers करें कि 0.01 mm होना चाहिए, 0.025, 0.25 या 0.1 के साथ answers को mark करोगे, तो 17 के C के साथ, बहुत अच्छे, 0.25 mm हम लोग कहते हैं, option number C आप लोग का correct answers, 18 question पे चलते हैं, which of the following is true for the correction for the curvature, curvature के corrections के लिए इसमें से कौन से statement आप लोगों का right है, सबी students answers करें इस question का, तो आदर जी, विपिन जी, तपस कुमार जी, अभीनव जी, सुबरता घोच जी, पूनम पंत जी, रवी जी, अरजुन जी, संदीप अगरी जी, सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ, very good, इस question को answers करो, 18 में क्या answers होना चाहिए, कि corrections are for the curvature, CC की अगर हम करते हैं, तो यहां पे आप लोगो का क्या right answers होना चाहिए, अब देखो CC की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, तो हम लोग कहते हैं कि 0.07895 इंटो D square हमको देखने को मलता है, और अगर हम corrections की बात करें तो यह हमारा negative होता है, D को हम लोग यहां पे kilometers में रखते हैं, तो answers किसके साथ जाएगा, answers करें सबी लोग, आप लगो कि according क्या answers होना चाहिए, 18 का, B answers, बहुत अच्छे, it is always the negative and proportional to the square of the distance between the staff and instrument, option number B, आप लोग कर right answers, 19 बे चलते हैं, which of the following type of the weld is most suitable for lap and T joints, lap and T joints के लिए सबसे अच्छा weld हमारा कौन सा होता है, fillet weld, grow weld, slot weld या plug weld को आप लोग answers मार्ग करेंगे, सबी लोग answers जरूर करें, आप लोगों के according क्या answers होना चाहिए, तो देखो अगर हम लोग बात करते हैं कि सबसे अच्छा weld अगर lap और T joints के लिए बात करें, तो आप लोगों का answers क्या होना चाहिए, fillet weld, very good, option number A, आप लोगों का correct answers होगा, 20th question पे चलती है, which of the foreign bonding is responsible to combine the silica gibiside seed in keulinite claim hindral, keulinite claim hindral के लिए आप लोगों से बोला गया कि कौन सा bond हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है, covalent, hydrogen, ionic या polar covalent bond के साथ आप लोग answers को mark करोगे, आपको पता है कि अगर हम लोग केulinite की बात करते हैं, तो हम लोगों को maximum strength and stability देखने को मिलती है, इसका मतलब कि कोई strongest bond ही इसमें देखने को मिलता होगा, ठीक है, यहाँ से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं, तो कौन सा bond देखने को मिलता है, तो देखो 20 का C answers कर रहे हैं, बहुत ही बड़ी है, ionic bond, very good, answers क्या होगा बई, केulinite आप लोगों को maximum strength and stability देखने को मिलती है, minimum shrinkage and swelling देखने को मिलती है, इसका मतलब strongest bond होगा, आप लोगों के साथ आप लोगों के साथ आप लोग अंसर को मार्क करोगे, सबी सुडेंट्स आंसर करें इस कुश्चन का, तो आदर जी, सती सिंग जी, सौमिक जी, संधी पगरी जी, इंजिनियर सौरफ सिंग जी, सबी लोग बहुत अच्छे आंसर के साथ, अब इस कुश्चन में आप लोगों के कॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए? 21 का B, शेफ फूट रोलर, क्ले और सेंडी, क्ले के लिए भी यूज़ हो सकता है, सेंडी के लिए भी यूज़ हो सकता है, तो ये क्या है? सब लोग डिफरेंट डिफरेंट आंसर के साथ, 21 का क्या आंसर होना चाहिए? 21 का आंसर चाहिए आप लोग का, स्मूट वील रोलर, आप्शन नमर सी, आप लोग का करेक्ट आंसर, शेफ फूट की बात करें, तो ओनली क्ले के लिए हम लोग कहते हैं, नुमेटिक रबर टाइट की बात करते हैं, तो सिल्टी सेंड, सिल्टी ग्रावल के लिए कहते हैं, और बोला गया आप लोग से, तो स्मूट वील रोलर को हम लोग यहां पर प्रिफर करते हैं, नेक्स कॉशन, हाइड्रॉलिक रेडियस आप लोग को, आर की वैल्यू आप लोग को दे दिया है, 4.5 मीटर्स, और एडिया आप लोग को दे दिया गया, 18.5 स्कॉएर मीटर्स, और आप से कॉशन पुछा गया है कि, वेटेट पैरिमिटर अप दी चैनल्स, एडिया अप लोग को दिया गया है, 4.11 आ रहा है, इसका मतलब option number A आप लोग का right answers हो जाएगा 23 पे चलते हैं, 23 का answers करें सबी लोग Deflection can be reduced by, deflection को अगर हमें reduce करना है तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा सबी लोग answers करें, सबी students वीडियो को like, share जरूर करें आप 23 में आप लोगों के according क्या answers होना चाहिए तो आदर जी, सोविक जी, बबबन जी, वेरी गुड, दिलसाज जी, सबी लोग अच्छे answers के साथ अब deflection को अगर हम लोग reduce करना चाहते हैं तो हम लोगों क्या करना पड़ेगा इसमें, answers करो सबी लोग बिलकुल, हम लोगों क्या करना पड़ेगा, depth को हम लोगों ने increase करने ना पड़ेगा जिसके कारण हमारा deflection क्या हो सके, reduce हो सके आगे चलते हैं, which of the following statement is correct for the sprinkler irrigation method sprinkler irrigation method के अगर हम लोग बात करें तो हम लोग कहते हैं कि water is applied in the form of spray, spray के form में हमारा water यहाँ पर हम लोग apply करते हैं ठीक है हम लोग कहते हैं कि rolling lands आप लोग की हिली areas में generally हम लोग sprinkler irrigation method को use करते हैं, अब आप से question पूछा गया है कि इसके regarding अगर आप लोगों से पूछा जाए कि sprinkler irrigation method में कौन से statement correct है, तो आप लोग कौन से answers को यहाँ पर mark करोगे सबी लोग answers जरू करें इस question का answers करो, 24 का क्या answers होना चाहिए, B, C, it is best suitable for very light soil, option number C, आप लोग का correct answers होगा, 25 में चलते हैं देखो, इस तरीके से spray की form में आपकी irrigation हो रही है, आगे चलते हैं, if the unsupported length, standgun की अगर बात करें तो unsupported length L आप लोगों के पाद 4 meter है, radius of vibration की बात करें तो 5 है, आप लोगों से selenus ratio पूछा गया है, answers करो, फटा-फट से, सभी लोग answers जरूर करें, इसके बाद 50 question आप लोगों की technical है, इसके बाद 10 question आप लोगों की current affairs के हैं, तो क्या answers होना चाहिए, देखो, आपको बोला गया selenus ratio, lambda upon R हम लोग कर सकते हैं, L upon R, sorry, L की बात करें तो 4 meter, 4 meter हम लोगों सेंटिमीटर में change कर दो, 400, R आप लोगों को 5 दे रखा है, तो आप लोगों की पास कितना आगया, 80 आगया, option number C, आप लोगों का correct answers हो गया, 26 में चलते हैं, of keeping concrete, wet to enable it to attain full strength is known as, आप लोगों ने क्या कर दिया, concrete को पूरा गीला कर दिया, पूरा wet कर दिया, जिससे की वो क्या कर सके, full strength को achieve कर सके, तो ये curing है, wetting है, drenching है, या quenching है, सबी students answers करें इस question का, दसुबरिता घोजी, आनवर जी, रवी जी, सबी लोग बहुत chances के साथ, very good, अभी इस question में, आप लोगों के according क्या answers होना चाहिए, curing, very good, आगर हम लोग concrete को wet कर रहे हैं, कि वो अच्छी strength को अपना achieve कर सके, इसका मतलब हम लोग curing कर रहे है, curing की बात करें तो ये कैसी process होती है, चुकि हमारे moisture content को maintain करके रख रही है, ठीक है, आगे चलत आप लोगों से बोला गया है, कि WP and WF are the weights of the cylinder containing partially compacted and fully compacted concrete, if the compression factor is 0.95, the workability of concrete is, देको ध्यान रखोगे, अगर हम लोगों से बोला जाए कि compression factors को हम लोग कैसे calculate करते हैं, तो हम लोग कहते हैं कि partially compacted concrete to the fully compacted concrete इसका ratio होता है, अब 0.95 आप लोगों की है, तो इसका मतलब हमारी workability कैसी होगी, तो answers क्या जाएगा, high workability आप लोगों की होगी, option number D, आप लोगों का correct answers, 28, the final operation of the finishing floors is known as, अगर हम finishing floors में क्या कर रहे हैं, final operation कर रहे हैं, तो यह हमारी floating है, finishing है, या traveling है, या all the options are correct, कल class नहीं है, कल आप लोगों का Sunday है, ठीक है, इस question का answer करो, finishing floors में हमारा final operation क्या होता है, तेको C और D के साथ आप लोग, अगर 28 की बात करें, तो traveling को हम लोग final operation कहते हैं, option number C, आप लोगों का correct answers, आगे चलते हैं, expansion joints are the provided, if the length of the concrete structure exits, अगर हम लोगों से बोला जाएं कि आप लोगोंने expansion joints को provide करना है, और expansion joints को हम लोग क्यों provide करने हैं, जिसे कि आप लोगों का free expansion allowed हो सके, तो हमारी length of the concrete कितना exit कर जाती है, कितना exit करती है, उसके बाद हम लोग expansion joint को provide करते हैं, 10 meter, 15 meter, 25 meter या 45 meter, सबी students answers करें इस question का, अब देखो, आज तो आप लोगों का Saturday है, आज इतने कम students हैं, तो Sunday को class लेके क्या फाइदा, इस question को answers करो 29 का, very good, 45 meter आप लोगों का answer जाएगा, option number D आप लोगों का correct answers, very good, आगे जलतें next question के साथ, देखो, बहुत important question आप लोगों की screen पर, देखते हैं, कौन इसको right answers करके बताते हैं, what are lintels, lintels हम लोगों को कहां पर देखने को मिलता है, beams, जो कि provided in foundation, foundation में beam provide होरी, उसको lintel खहते हो, या beams हमें अपनी छत में, roof of the building में देखने को मिलती है, उसको हम लोग lintel खहते हैं, या column के above, जो हमारी opening होती है, उसको हम लोग lintel खहते हैं, या beam, जो कि हमारी wall की, beam above, opening in wall, wall की opening में हमारी जो beam होती है, उसको lintel कहते हैं, बहुत डर लग रहा है, exam है, अब देखो, डर के आगी जीत है, तो डर क्यों रहे हो, अब तो जितना पढ़ना था पढ़ दिया, अब तो revise करना है, और उसके बाद आप exam देना है, अब इस question को answer करो, what are lintels, lintels क्या होत है, देखते हैं, 30th question में कौन right answers करके बताते हैं, क्या बात है, option number D के साथ, very good, beams above the opening in wall, ये हमारे क्या होते हैं, lintels होते है, right answers, option number D, आगे चलते हैं, देखो, beams provided above the opening in walls to support the messenger that comes in between the opening and slap above, इसको हम लोग लिंटल कहते हैं, आगे चलते हैं, next question के साथ, अब देखते हैं, इस question को concrete करके बताते हैं, what are pallins, pallins हम लोग कहां पर यूज करते हैं, foundation में provide करते हो, आप लोग, या openings के above में provide करते हो, या इसको हम लोग अपनी trusses में use करते हैं, to support the roofing, या हम लोग इने plinth level में provide करते हैं, तो हम लोग pallins को कहां पर पर प्रोवाइट करते हैं, सभी लोग answers करो, सब्सक्राफट से, अब लोग इस तरीके से आप लोग के ट्रस्स होते हैं, और हम लोग कहते हैं, कि आप लोग इस तरीके से हम लोग एंगल शेप के या डिफरेंट डिफरेंट शेप के हम लोग pallins को provide करते हैं, क्या करने के लिए, roofing को support करने के लिए, being provided over trusses to support roofing, option number C, लोग का correct answers होगा, चीख है? आगे चलते हैं, पाल इंग के बात करें, yes, हमें form Z section का भी देखने को मिलता है, angle section का भी देखने को मिलता है, channel section का भी देखने को मिलता है, आगे चलते हैं, next question, the cement become useless if absorbed moisture content exits, cement आप लोग का useless हो जाता है जब हमारा absorb moisture content exit करता है कितने percent से exit करता है answers करें इस question को आप लोगों के recording क्या answers होना चाहिए अब देखो exam है pass में तो exam में अगर आप लोग टेंशन लोगे तो फिर आप लोगों को जो आता भी होगा वो भी नहीं कर पाऊगे इसे अच्छा है कि सबसे अच्छा रहता है कि exam से पहले बहुत cool mind से जाओ अगर आप cool mind से जाएंगे तो कहीं न कहीं जो question आपको नहीं भी आता होगा तो भी आप लोगों पर अच्छे से mind लगा पाऊगे ठीक है इसलिए आप ठंडा दिमाग रखना है अपना इस question को answers करो 32 में क्या answers करोगे very good 5% हम लोगों कहेंगे इसका मतलब 0.05 आप लोगों का correct answers होगा next question for concreting the surface of the runways runway में हम लोग concreting कर रहे हैं तो हमारी impact value shall not exit by weight कितनी exit नहीं करनी चाहिए 20% 25% 30% 45% answers करो फटा फट से आप लोगों के according क्या answers होना चाहिए सबी लोगा answer जरूर करें आप लोगों के according क्या answer जाना चाहिए 33 का ठीक है 33 का answers की बात करें तो option number C 30% आप लोगों का correct answers होगा very good option number C आप लोगों का correct answers next question a sample of a cement is set to be sound when it does not contain free आप लोग सिमेन को sound कब कहते हैं जब उसमें free हम लोगों को क्या नहीं देखने को मिलता lime देखने को नहीं मिलता silica देखने को नहीं मिलता iron oxide देखने को नहीं मिलता या alumina is set to be when it does not contain free फ्री हम लोगों को क्या देखने को नहीं मिलता है तब जाके हम लोगों cement को sound cement कहते हैं सबी लोग answers करें इस question का आप लोगों के recording क्या answers होना चाहिए तो देखें अगर हम 34 की बात करते हैं तो right answers आप लोगों का क्या चला जाएगा lime चला जाएगा option number A आप लोगों का correct answers 35 देखते हैं इस question को करन right answers करते हैं देखो maximum reflection पूछा गया है uniformly distributed load के लिए over the entire span of the cantilever beam cantilever beam of length cantilever of length L and flexible intensity आपकी EI है देखो आप लोगों से बोला गया है कि यह cantilever beam है आप लोगों की इस तरीके से हमारा क्या है UDL हमारा इस तरीके से W per unit length अब आप लोगों से बोला गया है कि maximum deflection हमारा uniformly distributed load के लिए क्या होना चाहिए तो 2, 3, 6, 8 आप लोगों का होता है तो यहां पर क्या answers होना चाहिए दो हम लोग slope कहते हैं जब cantilever की बाप करते हैं और point load आप लोगों का होता है option number C आप लोगों का correct answers होगा very good आगे चलते हैं 36 के साथ the moment of inertia of the triangular section height h है base b है about its base is तो triangular section का moment of inertia क्या होता है सभी लोग answers करें और सभी students answers करके बताएं सती सिंग जी सुबरता जी संजे कुमार जी अनवर जी अर्जुन जी रेहां जी तपस कुमार जी सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ अब इस question में देखो triangular section की बात करी जा रही है तो इसका मतलब answers b h q by 12 option number C आप लोगों का correct answers आगे चलते हैं the load on a spring per unit deflection is called अगर हम बात करें कि load on a spring per unit deflection पी बाइड डिल्टा की बात हो रही है load per unit deflection तो यह stiffness है resilience है stress है यह load है सबी लोग answers जरूर करें आप लोगों के recording की answers होना चाहिए very good अगर हम लोग spring per unit deflection की बात करते हैं तो यह हमारी stiffness है option number A आप लोगों का correct answers होगा आगे चलते हैं अब देखते हैं इस question को कौन correct करके बताते हैं अब देखते हैं कि किसकी तैयारी एक level उपर चल ली है 5 stars mark करो इस question को और देखते हैं कि कौन इसका right answers करके बताते हैं क्या वो लगया है पर लिंस और एजिम टू बी simply supported अगर पर लिंस को simply supported हम लोगोंने मान लिया तो moments will be moment हमारा क्या होगा wl square by 10 wl by 8 wl by 10 या wl square by 8 सो समझ के answers करो कि क्या answers 38 question का जाना चाहिए सबी लोग a के साथ और सबी लोग c के साथ बहुत ही बढ़िया a और c आप लोगों का correct answers होगा ठीक हैं दोनों या answers करेक्ट ने आप लोगों के कोड़ कि इस question का जो answers देंगे उनकी तयारी एक level उपर की है और किसी का भी सही answers नहीं आ रहा है और answers जाएगा wl square by 8 के साथ option number d आप लोगों का correct answers दियान रखोगे क्या बोला गया है कि परलीज को assume कर दिया है simply supported तो maximum bending moment क्या होगा और wl square by 8, wl by 10 या wl square by 10 ठीक है small w की बात हो रही है तो wl square by 10 अगर हम इसको capital w में लिखे तो wl by 10 कब होता है जब पलीज को हम लोग continuous करते हैं और हम लोग पलीज को design ही किस basis पे करते हैं continuous beam के base पे ही design करते हैं बहुती बहतरीन question में से एक है में भी आ जाया आप लोगों के देखो पलीज की बात करें तो इसे हम लोग simply continuous और cantilever किसी में भी कर सकते हैं और अगर पलीज को simply supported assume कर रहे हो तो maximum bending moment wl square by 8 होता है और अगर हम बात करें if they are assume to be continuous क्योंकि IS code कहता है कि इसे continuous ही हम लोग assume करते हैं तो फिर इसका answers wl square small wl square by 10 और capital wl by 10 हो जाएगा और IS800 recommends भी करता है कि हम लोग पलीज को continuous beam की तरह ही design करते हैं लेकिन question पुछा गया है कि पलीज अगर simply supported की तरह design होगा तो maximum bending moment क्या होगा अब देखो पूरी कहानी बता दी अब बोल रो मैं wl by 10 कब होगा अब जब continuous होगा अभी क्या बोला गया है simply supported आगे चल दें next question के साथ the equivalent length of the column of the length L having one end fix and other end is free आपका क्या देखो एक end हमारा fix है और दूसरा end हमारा free है तो हमारी equivalent length क्या होगी 2L, L, L by 2, L by root 2 फटा फट से answers करो सबी students answers जरूर करें आप लोग के recording क्या answers होना चाहिए तो yes one end fix, other end is free तो आप लोग का क्या जाएगा 2L हमारा आएगा option number A आपका correct answers 40th question design capacity of the channel या I section की बात करें तो हमारी design capacity क्या होती है option number A को mark करोगे B के साथ, C के साथ या D के साथ सभी लोग answers करें हमें तो ब्रजेश जी, दिरेश जी, संधी पगरी जी, संजे कुमार जी सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ देखो आप लोग की class continuous चल रही है तो अपनी class, एक class में आप लोग के साथ question हो रहे हैं तो आप लोग जब खुद से भी करते होगे तो 30 question कर पाते होगे आगे चलते हैं, the quick lime as it comes from the clean is caught अगर हमारे भट्टी से उसी समय quick lime आपका निकल रहा है इसे हम लोग milk lime कहेंगे, hydraulic lime, lump lime या hydrated lime आप लोग का answer जाएगा फटाफट से answers करो कि आप लोग के recording answers क्या होना चाहिए 41 का तो 41 की अगर हम लोग बात करें तो हम लोग इसे lump lime कहते हैं option number C आप लोग का correct answers आगे चलते हैं, quartzite हमारे किस तरीके की rock है sandy, siliceous, organic, calcareous rock तो रवी मौर्या जी, अजे जी, सौमिक जी, रवी जी, सती सिंग जी, नमरता जी दिनेश जी, अरुन हिमाचली जी, सुबरता जी, साभी लोग बहुत अच्छी answers के साथ very good, अब इस question का answers करो कि quartzite किस तरीके की rock है quartzite के अगर हम लोग बात करें तो quartzite हमारी siliceous rock है इसका मतलब option number B आप लोगों का correct answers होगा very nice, आगे चलते हम लोग next question के साथ close contours with higher value inside represents a अगर हम लोग close contours की बात करें और higher value हमें inside में देखने को मिलती है तो ये हमारा depression है, hill है, plane surface है या none of these तो देखिए अगर higher value आप लोगों के inverse देखने को मिल रही है इसका मतलब ये हमारी hill है option number B आप लोगों का correct answers होगा 44 में चलते हैं, आदेगो इसी तरीके से अगर lower ones हमें inside अगर one or more higher ones inside देखने को मिले तो इसे हम लोग hill कहते हैं similarly अगर इसके opposite की बात करें तो हम लोग इसे depression कहते हैं आगे चलते हैं, what is the slope at the end of simply supported beam of span 2 meter and a load of 5 kg per unit length over the entire span इस question को answers करो फटा-फट से देखिए अगर हम लोग slope की बात करते हैं तो यह हमारी simply supported beam है और यह हमारी simply supported beam है इसकी span की बात करें तो span आप लोगों का 2 meter है और आप लोगों से बोला गया है कि जो load हमारा है, वो load हमारा क्या है? UDL है और 5 kg per unit length आप लोग यहाँ पे बोल रहे हैं इसको अब बोला जा रहे है कि slope calculate करो कि slope क्या है? तो आप लोगों को formula याद होना चाहिए अगर हम slope की बात करते हैं तो WL cube upon 24 into EI आप लोगों के पास होता है W की बात करें तो 5 into 2 का cube upon 24 into EI आजाएगा और यहां से solve करेंगे तो 5 upon 3 into EI आपके पास आजाएगा इसका मतलब answers आप लोगों का option number B के साथ जाएगा आगे चलते हैं A stairs should not have pitch more than अगर हम लोग stairs की बात करें तो pitch किससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए 25, 30, 40, 50, 60 सबी लोग answers जरू करें इस question का आप लोगों के recording क्या answers होना चाहिए तो आजे जी, सन्जे कुमार जी, ब्रिजे जी, सौमिक जी, सती सिंग जी, बबबन जी, सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ very good तो 45 में क्या answers करोगे pitch more than 45, 40 डिग्री से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए 46, for which of the following slope of the roof truss angle section pallin can be used आप लोगों से क्या बोला गया है अगर हम लोग अपनी roof truss के slope, slope of roof truss की बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग pallins को use करते हैं तो कितने angles में हम लोग करते हैं 25, 50, 75, 60 degree देखते हैं कौन इसको correct answers करते हैं answers करो 46 का, very good 25 डिग्री आप लोगों का correct answer जाएगा करते हैं तो यह unsymmetrical होते हैं और अगर हम बात करते हैं तो roof truss में यह क्या होना चाहिए less than 30 degree इनका slope होना चाहिए आगे चलते हैं flange cover plates are used in plate girdle when हम लोग क्या करते हैं flange जो आप लोगों का portion है उसमें cover plate को use कर रहे है क्यों करते हैं हम ऐसा flange cover plates are not used aesthetic appearance के लिए या movement resisting capacity हमारी बहुत बढ़ जाती है तो इसलिए हम लोग cover को use करते हैं या decrease कर जाती हैं इसलिए करते हैं सबी लोग answers करो इस question का फटा-फट से आप लोगों के recording क्या answers होना चाहिए very good जब movement resisting capacity आप लोगों की increase हो जाएगी तो हम लोग क्या करेंगे cover plates को use करेंगे ठीक है आगे चलते हैं which of the following loads are not considered in the design of gantry girders यह हम लोगोंने बहुत बार पढ़ा है अगर हम gantry girders की बात करते हैं तो हम लोग कौन से load को यहां पर considered नहीं करते हैं longitudinal gravity lateral wind loads फटा-फट से answers करो सबी लोग बहुत अच्छे answers के साथ very good अब आप लोगों के according इस question का answers क्या जाना चाहिए तो देखो gantry girders की अगर हम लोग बात करते हैं तो हम लोग longitudinal loads को भी use करते हैं lateral loads को भी करते हैं तो किसको नहीं करते हैं तो answers wind load के साथ चला जाएगा आगे चलते हैं हम लोग next question के साथ the minimum recommended rise of the trusses with galvanized iron seat अगर हम लोग अपनी roof में चीक हैं हम trusses की बात कर रहे हैं तो हम लोग galvanized iron seat को use कर रहे हैं very very important question आप लोगों के exam के लिए answers करें सभी लोग सभी student जिन्होंने भी अपनी presence को mark नहीं करा है सभी लोग video को like share जरूर करें अब आप लोगों के recording discussion का answers क्या होना चाहिए बहुती सांदार भई तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ अगर हम बात करें तो 1 in 6 आप लोगों का किसके लिए होता है GI seats के लिए minimum recommended rice जो galvanized iron seats के लिए हो 1 in 6 होता है इसी तरीके से अगर asbestos cement seats है तो इसके लिए 1 in 12 होता है ठीक है 1 in 12 और 1 in 6 दोनों ध्यान रखना galvanized के लिए 1 in 6 और आपका asbestos के लिए 1 in 12 last question ask का कि west shaped bricks की बात करें यह हमारी एक arch ring में form होती है इस question को answers करो कि आप लोगों के according क्या answers होना चाहिए west shaped brick के अगर हम बात करते हैं तो यह soffit है, wasosir है, haunch है यह spindle से आप लोग answers को mark करोगे last question आप लोगों का civil का उसके बाद हमारे 10 question आप लोगों के GKGS के है इस question को answers करो, yes, wasosir हम लोग इसे कहते है, option number B आप लोगों का correct answers तो यह west shaped हम लोगों को जो देखने को मिलती है इसको हम लोग wasosir कहते है अब आप लोगों का start होता है GK section जिसमें कि हम लोग 10 question को cover करें target रहना चाहिए कि 10 out of 10 आप लोगोंने answers mark करने start करें GK के section को चलिए, start करते हैं, first question आप लोगों की screen पे which stream has won the Vijay 1000 Trophy 2019-20 by defeating Tamil Nadu Vijay 1000 Trophy 2019-20 की बात करें तो किसने defeat किया था Tamil Nadu को, मतलब कौन जीता था? करनाटिका, गुश्राद, महराश्रा, केला, आसाम तो किस ने जीती थी Vijay 1000 Trophy? क्या answers होगा? करनाटिका ने जीती थी भई विजय 1000 Trophy option number A, आप लोगों का correct answers, दूसरा and which state a traditional emergency service number died? 100 होता है आपका emergency number, इसको replace करके 112 कर दिया गया है कांसी government ने करा ऐसा? आंधर प्रदेश ने, उत्तर प्रदेश ने, तेलंगाना ने, आसाम ने, वेस्ट बेंगॉल ने क्या answers होना चाहिए? उत्तर प्रदेश ने, option number B, आप लोगों का correct answers होगा तिसरे कोशन के साथ चलते हैं, स्वास्तिका घोस and काविया श्री भासकर are related to the witch sports, the wrestling, badminton, wasu, table tennis answers करो फुटा फुट से कि आप लोगों का answers क्या होना चाहिए? सभी लोग answers करके बताएं, सभी students वीडियो को like, share जरूर करें अब थार कोशन में आप लोगों का answers क्या करेंगे? थार कोशन की बात करें तो ये table tennis आप लोगों का correct answer जाएगा, option number D आप लोगों का correct answers आगे चलते हैं, in which city Global Bio India 2019 है? तो कहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है? Global Bio India 2019, New Delhi, Pune, Hyderabad, Jaipur, Guru Gram answers करो, fourth question का कि क्या answers होगा? तो fourth question की अगर हम लोगों बात करें तो हम लोगों कहते हैं, Global Bio India हमें New Delhi में देखने को मिला, option number A आप लोगों का correct answers नेक्स question, justice सरत अरविन बोब्रे, has been appointed as the fill-in-the-blank chief justice of India ये कौन से chief justice है हमारे कौन से number के? 45, 46, 47, 44, 48 फटा-फट से answers करो इस question का, देखते हैं कौन? right answers करके बताते हैं सब ये students वीडियो को like, share जरूर करें और answers भी करके बताएं fifth question में आप लोगों का answers क्या जाना चाहिए? fifth का C, very good 47, option number C, आप लोगों का correct answers होगा आगे चलते हैं six के साथ which country has won the 2019 Rugby World Cup by defeating by England in Japan तो आप लोगों से बोला गया Rugby World Cup किसने जीता 2019 में? तो France, South Africa, Qatar, Mexico, China answers करो six question का सभी लोग answers जरूर करें सभी students अपनी presence को भी जरूर मार्ग करें अब आप लोगों के recording six question का answers क्या होना चाहिए? very good, South Africa आप लोगों का correct answer जाहेगा option number B आप लोगों का correct answers 7th में चलते हैं which day is observed as World Tsunami Adventist Day तो World Tsunami Adventist Day में हम लोग कांसे टी को celebrate करते हैं? 5 November, 2 November, 31 October, 25 October, 20 October फटा फटा से answers करो इस question का तो 7th question में अगर हम लोगों बात करें तो हम लोग क्या कहेंगे? World Tsunami Adventist Day आप लोगों का कब celebrate होता है? very good, 5 November, option number A आप लोगों का correct answers होगा 8th question पे चलते हैं फटा फटा से answers करें इस question का आप लोगों के कार्डिंग क्या answers होना चाहिए? तो 8th question के बात करते हैं तो ये हमारी कहां से बिलोग करती है? Australia से बिलोग करती है, option number A आप लोगों का correct answers 9th question पे answers करते हैं former chief justice of India, CGI Ranjan Gagoi Ranjan Gagoi की बात करें तो इन्होंने एक book कह सकते हैं कि इसका version हमारा Goa Hati में करा है What is the name of this book? तो answers क्या होना चाहिए? listening, learning and leading, courts of India ये option number C को मार्क करोगे D के साथ या E के साथ 9th question में हम लोग बात करें तो answers क्या जाएगा? courts of India, option number B आप लोगो का correct answers होगा तो last question आप लोगो की screen पे कि where is the headquarters of the Commonwealth Games Federation? तो Commonwealth Games का आपका headquarters कहां पे है? इस question को answers करो Paris answers करोगे, Geneva ये option number C को मार्क करोगे, या D के साथ answers करें, last question आप लोगो की screen पे 10 वे का D तो answers क्या जाना चाहिए? आप लोगो का London यहाँ पे answer जाएगा इसका मतलब option number D आप लोगो का correct answers 10 वे question का यहाँ पे आप लोगो की question over होती है hope so आप लोगो को session पसंद आया होगा तो सबी students कल आप लोगो का Sunday अच्छे से आप लोग revise करें क्यूंकि exam आप